हेलो दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं जीके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा, फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सर्वोच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरीक्षण का अधिकार प्रदान करता है अनुच्छेद 137 किसे? सुप्रीम कोर्ट को न्यायिक पुनरीक्षण का। उच्चतम न्यायालय में होते हैं 31 न्यायाधीश, इसमें एक मुख्य न्यायाधीश और 30 अन्य न्यायाधीश। भारत में हाई कोर्ट की संख्या कितनी है? तो वो है 24 हाई कोर्ट है भारत में। संविधान का व्याख्या करने वाला तथा संरक्षक माना जाता है सर्वोच्च न्यायालय को। संविधान का व्याख्या करने वाला तथा संरक्षक माना जाता है सर्वोच्च न्यायालय को, सुप्रीम कोर्ट को। प्रथम विधि अधिकारी होता है महान्यायवादी। प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? महान्यायवादी। सर्वोच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश कौन थे? प्रथम सर्वोच्च न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो हीरालाल जे कान्या। प्रारंभ में उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश समेत कुल कितने न्यायाधीश हैं? तो प्रारंभ में थे 8। पंजाब व हरियाणा के उच्च न्यायालय के अधीन है चंडीगढ़। पंजाब व हरियाणा के उच्च न्यायालय के अधीन है चंडीगढ़। कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। मद्रास हाई कोर्ट के अधीन है पांडिचेरी। पांडिचेरी किस हाई कोर्ट के अधीन है? तो मद्रास हाई कोर्ट के अधीन है। केरल उच्च न्यायालय के अधीन है लक्षद्वीप। और बम्बई उच्च न्यायालय के अधीन है दमन दीव व नागर हवेली। ये बॉम्बे हाई कोर्ट के अधीन है दमन दीव व नागर हवेली। सबसे पहले भारत में उच्च न्यायालय का गठन कब और किन स्थानों पर हुआ? तो सबसे पहले हुआ था 1862 ईस्वी में 3 जगह पर, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में। सबसे पहले भारत में हाई कोर्ट का गठन इन 3 जगह पर हुआ था। किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे कम है? तो गुवाहाटी। गुवाहाटी उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे कम है।
किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीश सर्वाधिक न्यायाधीश है? तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय में। और सर्वाधिक क्षेत्राधिकार वाला उच्च न्यायालय है तो गुवाहाटी उच्च न्यायालय है। दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो 1966 में हुई थी दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो 1916 ईस्वी में हुई थी पटना उच्च न्यायालय की स्थापना। अगला है इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी 1866 ईस्वी में। उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के मुख्य तथा अन्य न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी है? तो क्रमशः 65 वर्ष तथा 62 वर्ष। उच्चतम न्यायालय की तो 65 वर्ष है सुप्रीम कोर्ट की, और हाई कोर्ट के है 62 वर्ष। उच्चतम तथा उच्च न्यायालय की कार्यकारी भाषा कौन सी होती है? तो अंग्रेजी होती है। और केंद्र और राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों का वितरण आधारित है 1935 अधिनियम के तहत। जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था? 1957 में। और जम्मू कश्मीर विधानसभा की अवधि कितनी होती है? तो 6 वर्ष की होती है। जम्मू कश्मीर संविधान की सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ था 30 अक्टूबर 1951 को। और पीओके पाक अधिकृत कश्मीर में कितने जिले हैं पीओके में? तो 2 हो जाएंगे। जम्मू कश्मीर में राज्यपाल शासन सबसे पहले कब लगा? 27 मार्च 1977 को। जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा अनुच्छेद 370 के तहत दिया गया था, जो अब हटा दिया है। और लोक सेवा हेतु ली कमीशन कब गठित हुई थी? 1923 में। पीके युगन समिति गठित हुई थी 1988 में। लॉर्ड रिपन द्वारा स्थानीय स्वशासन स्थापित किया गया सन 1882 ईस्वी में। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।